दोस्तो इसकुल में बच्चों को अगर सबसे पहले कुछ सिखाया जाता है तो वो है सुन्दर अक्षर बनाना जिस छात्र की राइटिंग अच्छी होती है उसे उतनी ही तारीफ मिलती है इसे में एक आठवीक अक्षा की छात्रा की राइटिंग इन दिनो शोशल मीडिया प बनाने वाली बच्ची का नाम है प्रकरती मल्ला जो की नेपाल की रहने वाली है बता दे इस लड़की ने नेपाल में नेशनल लेवल हेंड राइटिंग कॉम्पिटिशन पेंड मेंशिप जीता था सिर्फ इतना ही नहीं बलकि नेपाल सरकार ने इनके साइन को देश के सबसे खुबसूरत साइन के रूप में दर्जी किया है प्रकर्ती की इस सुन्दर लिखावट को देखकर हर कोई यही कहता है कि कोई इतना अच्छा केसे लिख सकता है प्रकर्ती ने फिलहाल दुनिया की सबसे खुबसूरत हेट राइटिंग का कोई कॉम्पिटिशन तो नहीं जीता है लेकिन उनके बारे में ऐसा कहा जाता है कि यह राइटिंग दुनिया की सबसे खुबसूरत राइटिंग में से एक है उनकी हेट राइटिंग को देखकर भी ऐसा ही लगता है कि क्या कोई इससे भी खुबसूरत लिख सकता है प्रकर्ति को उनके मोतियों के अक्षर जैसी सुन्दर हेड राइटिंग के लिए देश में कई जग सम्मानित किया जा चुका है बता दे लोगों को प्रकर्ति की कर्सिव राइटिंग इतनी पसंद आ रही है कि वो इसे केलिग्राफी से कमपेर कर रहे है प्रकर्ति के मुताबी को रोजाना दो घंटे लिखने का अभ्यास करती है और इसी कारण उनकी लिखावट इतनी अच्छी हुई है तो दोस्तों आपको ये सुन्दर हेड राइटिंग कैसी लगी हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताए साथ ही वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि देश और दुनिया की तमाम अनुखी खबरे हम आपके लिए लाते रहें